आज मेरे किछन में बनने जा रहे हैं बेशन के पराथे जिसके लिए मैंने लिया है दो कप बेशन एक थोड़ा सा धनिया और हरी मेर्चे बारी कटी हुई एक कप आठा आदा चम्चा हल्दी हजबे जाय का नमक आदा चम्चा पिती हुई लाव मेर्च एक प्यास चॉप हुई प्री अब हम इसमें जो है सारी चीज़े डाल देंगे प्यास नसाले धनिया और हरी मर्चे और आठा और हम इसको आठे की तना गूल लेंगे लेकिन थोड़ा नरम गूल देंगे इसको मिक्स करेंगे अच्छे तरीके से यह देखें हमारा बेशन का वह बूंच है और आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट बनाए है यह कि पना इंगे इसके प्राठे बनाते हैं अब हम जो है इसके पेड़े बना रहे हैं है कि अब इसका पेड़ा बना लिया आप जब जब इसके पराथा बनाएंगे इसके पराथा बेल लिया है वेसन का अब इसको तब पर फ्राइ करेंगे अबस्के अबसे अबसे ने जड़ें है एप सबस्के ने दूप जालें है यह दगे हमारे बेशन के पाराथे जो है वो रेडी हो गये हैं, अब हम जो है इसके साथ सर्बोने वाली चट्नी बनाना शिकाते हैं, आपको जो कर रहे हैं चट्नी बनाना जिसके लिए मैंने लिया है नमक, दो लसन और 10 ते 12 साबुतलाल मिर्च, लसन और नमक और थोड़ा सा पानी आप जहां हैं इसको ब्लेंड कर लेंगे यह देखे हम चटनी जो है रेडी है अब हम इसकी मिर्चों की तेजी को कम करने के लिए इसमें से थोड़ा तेल डालेंगे यह हम इसमें ओल डालना है थोड़ा सा इसको मिक्स कर देंगे इसमें यह देखे बेशन के पराथे और चटनी रेडी है आप इसको घर पे जरूर ट्राय कीजिएगा बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीज जो शेयर करना ना भूलें नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्ला हाफिस